नमस्कार, मैं प्रियंका, आप देख रहे हैं online news india. Chitra Tripathi पर धार्मिक भावनाएँ भड़काने के लिए मामला दर्ज। हनुमान चालीसा का बनाया मजाक, भक्तों को आया भयंकर गुस्सा। इस बार बुरी फंसी चित्रा त्रिपाठी, भक्तों की भावनाओं के साथ किया खिलवाड़, क्या दिल्ली पुलिस करेगी गिरफ्तार? जी हाँ, इस वक्त की सबसे बड़ी खबर सामने आई है कि चित्रा त्रिपाठी बुरी तरीके से फंस चुकी हैं, उन पर साइबर कंप्लेंट दर्ज कराई गई है, तो वहीं दूसरी तरफ हनुमान भक्तों ने भी घेर लिया है। अब ये देखने वाली बात होगी कि दिल्ली पुलिस आखिर कब चित्रा त्रिपाठी को गिरफ्तार करती है। बता दें कि आदित्य गोस्वामी नाम के शख्स ने चित्रा त्रिपाठी के खिलाफ साइबर कंप्लेंट दर्ज कराई है, फाइल कराई है। इसकी कॉपी आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। कंप्लेंट की कॉपी में साफ-साफ चित्रा त्रिपाठी पर हनुमान चालीसा का मजाक बनाने को लेकर केस दर्ज कराया गया है। बता दें कि आदित्य गोस्वामी ये जो कॉपी है, ये जो साइबर कंप्लेंट की कॉपी है, इसको शेयर करते हुए लिखते हैं कि मैंने चित्रा त्रिपाठी के खिलाफ साइबर शिकायत दर्ज की है। आप नीचे लिखे इस ट्वीट में देख सकते हैं कि कैसे उन्होंने अपने ट्वीट में जानबूझकर, यानी जानबूझकर हनुमान चालीसा की पंक्तियों को मोड़कर मेरी धार्मिक भावनाओं को आहत किया है। अब देखना होगा कि दिल्ली पुलिस एक्टिव मोड में कार्रवाई कब करती है। तो आप देख सकते हैं कि आदित्य गोस्वामी ने जो साइबर कंप्लेंट की कॉपी है उसको शेयर किया है और उसके साथ ही लिखा है कि चित्रा त्रिपाठी ने जानबूझकर हनुमान चालीसा का मजाक बनाया है, जिससे मेरी जो भावनाएं हैं वो आहत हुई हैं और अब ऐसे में देखना होगा कि दिल्ली पुलिस कार्रवाई कब करती है। आपको चित्रा त्रिपाठी का वो ट्वीट भी दिखा देते हैं जिसमें उन्होंने, जिस पर उन, जिसको लेकर उन पर आरोप लग रहा है कि उन्होंने हनुमान चालीसा का मजाक उड़ाया है और लोगों की भावनाओं को आहत किया है। क्या है ट्वीट, ध्यान से सुनिएगा। चित्रा त्रिपाठी लिखती है कि बीजेपी पढ़े शिंदे चालीसा, राज्यपाल होए सिद्ध गौरिसा, फडणवीस सदा हरि चेरा, कीजे नाथ हृदय महडेरा, महाराष्ट्र पॉलिटिक्स क्राइसिस मंगलवार। शिंदे के समर्थन में 40 विधायक होने जा रहे हैं। एसएस के राज्यपाल की सक्रियता बढ़ गई है मुंबई में। तो आप देख सकते हैं कि चित्रा त्रिपाठी ने जो महाराष्ट्र में जो सियासी उफान मचा हुआ है, जो सियासी खेल हो रहा है, जो सियासत हो रही है, उसको लेकर हनुमान चालीसा के का इस्तेमाल किया है और हनुमान चालीसा के शब्दों को बदलते हुए कैसे ट्वीट किया है, इसको लेकर चित्रा त्रिपाठी घिर चुकी हैं। भक्त भड़क गए हैं। एक तरफ साइबर कंप्लेंट दर्ज कर दी गई है जिसकी कॉपी और जिसका ट्वीट हम आपको दिखा चुके हैं, तो वहीं दूसरी तरफ हनुमान भक्तों ने भी चित्रा त्रिपाठी, आज तक की जानी मानी एंकर चित्रा त्रिपाठी को जबरदस्त घेर लिया है। एक के बाद एक हजारों ट्वीट किए जा रहे हैं, उसमें से हम कुछ ट्वीट आपको दिखाते हैं। गौरव त्यागी लिखते हैं कि मेरी भावनाएं आहत हुई आपके इस कृत्य से। आप हनुमान चालीसा की पंक्ति को किसी के नाम के साथ जोड़कर नहीं लिख सकती हो।
तो आप देख सकते हैं कि गौरव त्यागी ने चित्रा त्रिपाठी को के जो ट्वीट है उस पर साफ साफ कमेंट करते हुए लिखा है कि मेरी भावनाएं आहत हुई हैं, हनुमान चालीसा का इस्तेमाल नहीं कर सकती हो, नहीं लिख सकती हो। तो आप गौरव जो त्यागी हैं उनकी डीपी भी देख सकते हैं कि उन्होंने नुपुर शर्मा के सपोर्ट में डीपी लगा रखी है। तो आप देख सकते हैं कि जो अंधभक्त है वो भी चित्रा त्रिपाठी के खिलाफत में उतरे हैं। चित्रा त्रिपाठी की कैसे खिलाफत कर रहे हैं, कैसे उनका विरोध कर रहे हैं, आप देख सकते हैं इस ट्वीट में। आगे आपको कुछ और ट्वीट दिखा देती हूँ। रोहित नाम का यूजर लिखता है कि इसमें हनुमान चालीसा को लाना अच्छा नहीं होगा, हिंदू का मजाक जितना बाहरी लोगों ने नहीं उड़ाया उससे ज़्यादा हिंदू लोगों ने उड़ाया है। तो चित्रा जी तो त्रिपाठी हैं और आखिर क्यों ऐसा कर सकती हैं, इसको लेकर रोहित नाम का यूज़र लिखता है कि जितना बाहरी अपमान नहीं करता है उससे ज़्यादा अपने लोग अपमान कर रहे हैं, हनुमान चालीसा का मजाक उड़ा रहे हैं। आगे ट्वीट दिखाती हूँ। हर्षिता नाम का यूज़र लिखता है, हर्षित नाम का यूज़र लिखता है कि बकवास ना करो, खुद की बुद्धि से लिखो, हनुमान चालीसा को मजाक में मत बदलो। तो ये चित्रा त्रिपाठी हैं जिनके ट्वीट पर लोगों के कमेंट सामने आए हैं कि बकवास मत करो और हनुमान चालीसा का मजाक मत बनाओ। सुमित राज नाम का यूज़र क्या लिखता है, वो लिखता है कि हनुमान चालीसा का मजाक बना रही हैं चित्रा त्रिपाठी मैडम, कट्टर हिंदू लोगों की भावनाएं आहत हो सकती हैं। तो आहत तो हो ही नहीं है, इसी के चलते तो ये पूरा बवाल खड़ा हो गया है। आगे दिखाते हैं, योगेश चौधरी नाम का यूजर लिखता है कि ये हनुमान चालीसा को गलत तरीके से लिख रही हैं, इस धार्मिक भावना को दुख पहुंचा है, इस पर कार्रवाई होनी चाहिए। तो इस तरीके से दुख पहुंचा है, हनुमान चालीसा का मजाक बनाया गया है, हनुमान चालीसा की पंक्तियों का गलत इस्तेमाल किया गया है, इस तरीके से नहीं लिखा जा सकता है, चित्रा त्रिपाठी पर कार्रवाई होनी चाहिए, हमारी हिंदू भावनाएं आहत हुई हैं। इसके साथ ही हजारों ट्वीट किए जा रहे हैं, इसमें से कुछ ट्वीट्स मैंने आपको दिखा दिए हैं कि कैसे चित्रा त्रिपाठी की खिलाफत की जा रही है एक ट्वीट्स के, के जरिए, जिसमें उन्होंने हनुमान चालीसा का इस्तेमाल किया है महाराष्ट्र पॉलिटिक्स को बताने के लिए। तो आप देख सकते हैं कि लोगों की भावनाएं कितनी आहत हैं चित्रा त्रिपाठी के ट्वीट से। हनुमान चालीसा को लेकर जो उन्होंने ट्वीट किया है उस पर कितना ज़्यादा बवाल खड़ा हो चुका है। एक तरफ कार्रवाई की मांग की जा रही है तो वहीं दूसरी तरफ साइबर कंप्लेंट भी दर्ज की जा सकती की जा चुकी है। अब ये देखने वाली बात होगी कि दिल्ली पुलिस आखिर कब चित्रा त्रिपाठी को गिरफ्तार करेगी, क्योंकि मोहम्मद जुबैर तो तुरंत गिरफ्तार हो गए। 2018 में उन्होंने एक ट्वीट किया था, आपको पहले भी बता चुके हैं, फिर से बता देते हैं कि 2018 के ट्वीट के लिए दोनों मामले लगभग सेम है, ध्यान से सुनिएगा। उन्होंने ट्वीट किया था, एक पोस्टर है मूवी का ट्वीट किया था जिसमें हनीमून होटल को थोड़ी सी पाई मात्रा बदल के हनुमान होटल कर दिया गया था। इसको ट्वीट करा था जब मोहम्मद जुबैर ने 2018 में, तब तो कोई कार्रवाई नहीं हुई, लेकिन अब जब नुपुर शर्मा के खिलाफ उन्होंने बुलंद आवाज़ उठाई तो उनकी कार्रवाई भी हो गई, गिरफ्तारी भी हो गई और बता दिया गया कि एक मात्र एक ट्वीट से, एक ट्वीट किया गया था जिससे एक आदमी की धार्मिक भावनाएँ मोहम्मद जुबैर के ट्वीट से आहत हो गई थी तो दिल्ली पुलिस तुरंत एक्टिव मोड में फुल फ्लेश्ड दिखाई दी और मोहम्मद जुबैर को गिरफ्तार कर लिया गया। लेकिन अब चित्रा त्रिपाठी को लेकर कितना बवाल खड़ा हुआ है आप देख सकते हैं। साइबर कंप्लेंट भी दर्ज हो चुकी है, एक नहीं हजारों ट्वीट्स किए जा रहे हैं। और ये जो ट्वीट है चित्रा त्रिपाठी का, ये भी कोई पुराना ट्वीट नहीं है, ये भी आज का ही ट्वीट है, मंगल का ही ट्वीट है। आप देख सकते हैं कि मंगल के दिन कैसे हनुमान चालीसा का मजाक बनाया है तो हनुमान भक्तों को गुस्सा आया है। तो अब ये देखने वाली बात होगी कि आखिर कब चित्रा त्रिपाठी की गिरफ्तारी होती है या फिर कि नहीं होती है, या फिर कि नुपुर शर्मा की तरह उनको भी छोड़ दिया जाता है। जैसे मोहम्मद जुबैर को तो पकड़ लिया जाता है, लेकिन चित्रा त्रिपाठी जो कि हनुमान चालीसा का मजाक बनाती हैं, उनको गिरफ्तार किया जाता है कि नहीं किया जाता है, ये बड़ा सवाल है। लगातार सोशल मीडिया पर बवाल मचा हुआ है, साइबर कंप्लेंट दर्ज है, हजारों ट्वीट्स किए जा रहे हैं। अब ये देखने वाली बात होगी कि चित्रा त्रिपाठी आखिर कब दिल्ली पुलिस के शिकंजे में आती है, आखिर कब दिल्ली पुलिस एक्टिव मोड में आती है और आखिर कब दिल्ली पुलिस चित्रा त्रिपाठी को गिरफ्तार करती है। इस पूरी खबर पर आपका क्या कहना है? चित्रा त्रिपाठी के ट्वीट पर आपका क्या कहना है? जो उन्होंने हनुमान चालीसा को लेकर ट्वीट किया है उस पर आपकी क्या राय है और आपको क्या लगता है कि चित्रा त्रिपाठी की गिरफ्तारी होगी क्या नहीं होगी? इस सवाल के जवाब में और इस पूरी खबर पर आपका क्या कहना है कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, सब्सक्राइबर बटन दबाएं, बेल आइकन दबाएं ताकि हर खबर की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। फिर मिलते हैं अगली खबर के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।
इस खबर को अभी लाइक करें, शेयर करें, अभी चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी जरूर दबाएं।